Trams की रेल सर्विसेज भारत में सिर्फ कोलकाता शहर के अंदर चलती है और किसी भी दूसरे भारतीय शहर के अंदर आज की तारीख में हमें ट्राम का अनुभव करने नहीं मिलता। वैसे ये बात जरूर सही है कि करेंटली ट्राम नेटवर्क जो कोलकाता के अंदर चल रहा है वो साल दर साल छोटा होते जा रहा है, पर ऐसा नहीं है कि दूसरे Indian cities ने कभी भी Trams का अनुभव नहीं किया और ये धारणा गलत है। भारत के अंदर कई सालों पहले मुंबई, चेन्नई, नासिक, कानपुर, दिल्ली, पटना, भावनगर इन जैसे शहरों के अंदर ट्राम सर्विसेज एग्जिस्ट करती थी और बहुत एफिशिएंटली भी चलाई जाती थी। इनफैक्ट Trams के कारण ही इन शहरों का बहुत ज्यादा विस्तार हुआ। इनफैक्ट 1960s तक मुंबई में एक काफी विस्तारित ट्राम नेटवर्क था और आज भी दादर टीटी जैसे स्टेशन टीटी या ट्राम टर्मिनस के कारण अपना नाम रखते हैं। लेकिन ऐसी क्या बात हो गई जिसके कारण देश में ट्राम सर्विसेज का विस्तार नहीं हो रहा और ये गायब क्यों होती चलेगी, इसी के बारे में आज हम जानेंगे। कई लोग बढ़ती लोक संख्या के साथ में और पब्लिक transportation की नीड्स के साथ में समझते हैं कि Trams का आज के डेट में देश के कई शहरों के अंदर होना जरूरी है, लेकिन कई ऐसे रीजन है जिसके अंदर ट्राम सही ऑप्शन नहीं बन के आती है Indian कंडीशंस में। पहला है राइजिंग Congestion. ट्रामवेज के ट्रैक्स को मोस्टली ब्रिटिश राज के दौरान ले किया गया था और वे इकोनॉमिकली पावरफुल और वाइड ओपन स्पेसेस रखने वाली अर्बन सिटीज में थी। उस जमाने में ये Trams एक बहुत ही प्लेजेंट एक्सपीरियंस के लिए जानी जाती थी क्योंकि मोस्ट ऑफ इंडियंस इन Trams का इस्तेमाल नहीं करते थे। पर जैसे जैसे Trams रूट बढ़ती गई तब ये ट्राम सर्विसेज के प्राइसेस कम होने लगे और बड़ी Indian पॉपुलेशन इनका इस्तेमाल करने के लिए लायक बनी। खासकर भारत के आजाद होने के बाद में Trams बहुत कॉमन बन गई थी Indian cities में, इसलिए यह रूट्स को बिजी एरियाज में ट्रांजिट मोड के तौर पर फैलाया गया और देखते ही देखते ये ट्रांजिट मोड्स एरियाज को कंजेस्टेड बनाना शुरू कर दिए। किसी भी एरिया के अंदर अगर पब्लिक transportation अच्छा हो तो वहाँ की जनसंख्या, वहाँ पे काम करने वाले लोग, बिजनेस बढ़ते जाते हैं और इसलिए ये एरियाज भी कंजेस्टेड बनना शुरू हुए। इन Trams की राइडरशिप जितनी बढ़ रही थी उतना अच्छा इंफ्रा साथ साथ डेवलप नहीं हुआ। उल्टा ब्रिटिश राज के दौरान वाइड ओपन रहने वाली सड़कें अब नैरो लगने लगी थी। इन Trams को Indian रोड में टेक्निकली फीजिबल नहीं माना जा रहा था और इसलिए इन्हें क्लोज कर लिया गया। वैसे इसके विपरीत पटना जैसे कुछ भारतीय शहरों के लिए ये रीजन सही नहीं आता क्योंकि पटना एक ऐसा शहर था जहाँ की अर्बन पॉपुलेशन बहुत कम मात्रा में Trams का इस्तेमाल करती थी, जिसकी वजह से ट्रामवे कंपनीज को प्रॉफिट बनाना मुश्किल था और इसलिए कुछ शहरों के अंदर Trams को बंद किया गया। दूसरा इशू था ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस। India में रेलवेज काफी ज्यादा फैली हुई है, लेकिन इंटरसिटी कनेक्टिविटी के लिए अभी भी transportation मोड की जरूरत है जो कि Trams ने पूरी की थी। ये ट्राम सिटी के कई बिजी इंपॉर्टेंट एरियाज के अंदर अपने सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और उस जमाने में जब ये शुरू हुई थी तब घोड़े गाड़ियों से ये ज्यादा एफिशिएंट थी, पर फिर इंट्रोड्यूस होती है पब्लिक बसेस। ये बसेस किसी भी रूट में जा सकती थी और इनके लिए अलग से ट्रैक्स बिछाने नहीं पड़ते। किसी हिली रीजन से अर्बन रूट्स तक ये सिटी के अंदर लास्ट माइल कनेक्टिविटी प्रदान करते थे और Trams से सस्ते भी थे, इसलिए लोगों ने Trams की जगह बसेस को यूज करना शुरू किया। इवन ट्रामवे कंपनीज भी अपने रेवेन्यूज को बढ़ाते हुए देखकर Trams के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं देख पा रही थी, इसलिए वो भी अपने ट्रांसपोर्ट बिजनेस को बेचकर चले गए। इनफैक्ट मुंबई में जो आज बस सर्विसेज के अंदर मोनोपोली रखने वाली बीईएसटी या Brihan Mumbai electric supply and transport company है, ये असल में Bombay electric supply and tramways के नाम से जो पहली कंपनी थी उसी से उत्पन्न हुई है। ये एक प्राइवेट कंपनी थी जिसे बाद में बीएमसी या जो मुंबई की म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन है, उन्होंने एक्वायर कर लिया था, जो आज शहर में बसेस चलाती है। तीसरा रीजन है लैक ऑफ Modernization. Trams खुद में जरूर एक मॉडर्न मोटर transportation थी, लेकिन इंडिया में इलेक्ट्रिक Trams लाने के बाद में ज्यादा उनका अपग्रेडेशन भारत के अंदर नहीं हुआ। वर्ल्ड लेवल पे भारत के अंदर की Trams को पिछड़ा माना जाता है। आज कोलकाता में चलने वाले Trams को अगर आप देखें तो आपको बहुत ही ज़्यादा डिकैपिटेटेड स्टेट में यह नजर आएगी, जो कि ऑलमोस्ट टूटने या खराब होने के कगार पे यह नजर आती है। मेंटेनेंस के हिसाब से अगर हम बात करें, मॉडर्न फीचर्स एंड एमिनिटीज के हिसाब से बात करें, तो ये Trams कहीं भी देश के अंदर सही नहीं है। इसे किसी भी एंगल से यूरोप में चलने वाली मॉडर्न ट्रामवेज के साथ में हम कम्पीट नहीं करवा सकते। इसलिए अगर कोलकाता को छोड़ दे तो भारत के ज़्यादातर शहरों में Trams बंद कर दी गई। नेक्स्ट इशू था मेंटेनेंस एंड infrastructure. Trams का मेंटेनेंस और infrastructure मैनेज करना काफ़ी मुश्किल और महंगा होता है। Trams के लिए अलग से tracks, power supply line, substation, इन चीज़ों की जरूरत पड़ती है, जिनको रेगुलर मेंटेनेंस और Modernization की जरूरत पड़ती है। ट्रैक्स को सही तरीके से चलाए रखने के लिए ओवरहेड वायर्स का ध्यान रखना पड़ता है और सब स्टेशन को मेंटेन करने के लिए भी काफी पैसे लगते हैं। अगर ट्रामवे नेटवर्क को एक्सपांड करने की बात करें तो यहाँ पर जो रेल्स बनाना, उनको उसके बाद में ठीक तरीके से परमिशन में रोड के अंदर एक जगह देना, ये मुश्किल हो रहा था। अथॉरिटीज और अर्बन प्लानर्स के लिए भी फाइनेंशियल बर्डन ये बनती जा रही थी। और जो मैंने पहले प्रॉब्लम्स कही वो तो ऑब्वियसली सारी की सारी लागू होती है और इसके लिए देश में tram सर्विसेज को बंद कर देना पड़ा। उस वक्त कोई इकोनॉमिकली पावरफुल कंट्री भी नहीं थी जब Trams बंद हो रही थी, उल्टा हम जस्ट आजाद हुए थे और Trams का अस्तित्व इसलिए घटता गया। उस समय दुनिया के अंदर वैसे भी एनवायरमेंटल फ्रेंडलीनेस के बारे में इतनी चर्चा नहीं थी और भारत जैसे देश को एनवायरमेंटल फ्रेंडली होने से ज्यादा पैसे बचाने की जरूरत थी और बसेस की तरफ में हमारा ध्यान शिफ्ट होना शुरू हो गया। अगर बात करिए क्या भारत में फिर से tram शुरू होगी तो ये बहुत मुश्किल है। कोलकाता के अंदर जो ओल्ड एज पुरानी सिस्टम है वो धीरे धीरे खत्म हो रही है। कई जगहों पर मेट्रो नियो या मेट्रो लाइट कॉन्सेप्ट के बारे में गवर्नमेंट ने बात की है, बट हम उन्हें सीधा tram नहीं कह सकते, ये बस मेट्रो के ही कॉन्सेप्ट है कम कॉस्ट के साथ में, जहाँ पर Trams जैसे सिस्टम जरूर देखने मिलेंगे लेकिन वो ग्रेड सेपरेटेड या पूरी तरीके से सेपरेट रूट्स पर बनेंगे, तो इनको हम रोड पर चलने वाली Trams से कंपेयर नहीं कर सकते। आपको क्या लगता है इसके बारे में मुझे जरूर बताना कमेंट्स में, और मिलेंगे अगले वीडियो में।